देखिए भारत एट नाइन Kavendra Chauhan के साथ।
नमस्कार, भारत एट नाइन में एक बार फिर आपका स्वागत है। बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ का नारा देते देते क्या नेता भूल गए कि यहां पर क्या कुछ चल रहा है? कैसी कैसी तस्वीरें आने लगी हैं और कैसी कैसी तस्वीरें जो आती थी क्या उन पर पूर्ण विराम लगा है लगा है या नहीं लगा है, ये बताने के लिए एक घटना की तस्वीर काफी है जो तेजी से वायरल हो रही है। क्या वायरल होने के लिए अब ये तस्वीरें भी बची हैं? क्योंकि राजनीतिक घटनाओं की तस्वीरें वायरल होते देखते रहते हैं, इसी के साथ कोई गाड़ी चढ़ा दे किसानों पर वो तस्वीरें भी देखते रहते हैं, लेकिन क्या महिलाओं के चीरहरण की तस्वीरें भी वायरल होते देखने के लिए इस संसार में इंसानी जमात क्या खत्म हो चुकी है? क्या यह भेड़ियों का शहर हो चुका है? क्या महिलाओं की चीख पुकार यहां किसी को भी सुनाई नहीं देती या किसी को भी वो चेहरे वो तस्वीरें दिखाई नहीं देते जहां पर महिलाओं के साथ ये जघन्य अपराध होते रहते हैं? जघन्य अपराधों को लेकर सुप्रीम कोर्ट, सरकार, नेता सभी बहुत गंभीर नजर आते हैं, लेकिन ये गंभीरता क्यों ऐसे समय में भी नजर नहीं आती कि जब ये तस्वीरें बार बार सामने आ जाती हैं? क्या कानून अभी भी कमजोर है या सख्त कानून की बात कहने वाले लोगों को यह नजर नहीं आता कि लोग ज्यादा सख्त हो चुके हैं या फिर जो अपराधी प्रवृत्ति के लोग हैं वो ज्यादा सख्त हो चुके हैं? दुष्कर्म की क्या कुछ परिभाषा है? अगर शारीरिक नहीं है तो दुष्कर्म का क्या मुकदमा नहीं चल सकता? जो लोग मानसिक दुष्कर्म कर जाते हैं उनके खिलाफ क्या कानून है? क्योंकि लगातार मोलेस्टेशन की खबरें सामने आती रहती हैं, छेड़खानी की खबरें सामने आती रहती हैं और छेड़खानी कभी कभी सीमाएं इतनी पार कर जाती है कि ऐसा लगता है कि यह दुष्कर्म से भी कुछ ज्यादा क्रूर हो गया और जघन्य हो गया है। दुष्कर्म अपने आप में एक सबसे जघन्य अपराध है जो इंसानी जमात के बीच कहीं भी ठहर नहीं सकता। इसकी क्या सजा होनी चाहिए, इस पर सवाल या जवाब बहुत हो सकते हैं। पर्सनली मुझे जो सही लगता है वो कैपिटल पनिशमेंट है, फांसी की सजा है, मृत्यु की सजा दी जानी चाहिए। इसको लेकर लगातार बातचीत होती रहती है, आवाजें उठती रहती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ मामले ऐसे भी आ जाते हैं जो इन आवाजों को कमजोर कर देते हैं। लेकिन अगर दोषी साबित हो चुका है तो फांसी की सजा क्यों ना दी जाए, क्यों सिलाई मशीन दी जाए, और इसमें नाबालिग और बालिग जैसे डिफरेंशिएशन जो हैं वो क्यों पैदा होते हैं? आज की जिस चर्चा पर हम बात कर रहे हैं भारत एट नाइन में, वो दरअसल ये है कि छपरा का एक मामला है। छपरा की एक गांव है, छपरा की एक सड़क है जहां से तस्वीरें निकलकर सामने आई हैं। बताया जा रहा है कि एक महिला और एक पुरुष खेत में थे, तभी गांव के लोग उनको पकड़ लेते हैं। पकड़ने के बाद वो लोग क्या कुछ करते हैं वो तस्वीरें आपको पूरी तरीके से नहीं दिखाई जा सकती, हालांकि ब्लर करके दिखाने की कोशिश करेंगे एक पैकेज के सहारे। लेकिन आप ये सोचिए कि किस तरीके से जब गांव वाले उनको पकड़ते हैं, पकड़ने के बाद वो एक महिला को पुरुष के साथ पकड़ते हैं, लेकिन पुरुष को सिर्फ मारते पीटते हैं, लेकिन महिला के साथ छेड़खानी करते हैं। क्या महिलाओं को इस नजर से देखा जाना चाहिए जिस नजर से ग्रामीण लगातार इस तरीके की तस्वीरें आते हैं कि ग्रामीणों ने गांव के बाग, गांव के खेत में पकड़ा और इस तरीके से हरकतें की। हरकतें जायज तब तक हो सकती हैं जब तक आप पुलिस बुलाने की धमकी देते हो, जब तक आप उनके परिवार परिवारीजनों को बुलाने की धमकी देते हो या बात करते हो। लेकिन अगर आप सीधे तौर पर खुद भेड़िए बन जाते हैं तो आप कहीं ना कहीं खुद कटघरे में खड़े हो जाते हैं, दोषी हो जाते हैं और इसी के साथ मुजरिम भी हो जाते हैं। लेकिन छपरा से आती तस्वीरें कोई पहली बार की नहीं है। इससे पहले मेरठ से ऐसी तस्वीरें आ चुकी हैं, बस्ती से ऐसी तस्वीरें आ चुकी हैं, श्रावस्ती से ऐसी तस्वीर आ चुकी है और बिहार के तो कहने क्या, मोतिहारी से लेकर हर जगह चंपारण तक इस तरीके की तस्वीरें हम लोग देख चुके हैं। इन तस्वीरों को देखते समय मुझे सबसे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण महसूस होता है, क्यों नहीं देखना चाहते, क्यों देखेंगे ऐसी तस्वीरों को। बदलते भारत की बात है, डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, टेक्नोलॉजी की बात करते हैं और बीजेपी नेता दम्भ भरकर ये कहते हैं कि महिलाएं रात में भी सड़क सड़क पर सुरक्षा के साथ चल सकती हैं। ये कुछ दिया है बीजेपी सरकारों ने। बिहार में डबल इंजन की सरकार है, अगर एक इंजन इस तरीके की बातें करता है तो अगर दो इंजन लगी सरकारें भी ये सब कुछ नहीं कर पा रही हैं तो मतलब दावे खोखले हैं, बातें पुरानी हैं और मंशा शायद उतनी ज्यादा कठोर नहीं है, ठोस नहीं है जिस पर बातचीत की जा चुके। लेकिन महिलाओं को जब आप लगातार पढ़ाने की बात करते हैं, पढ़ाने की बात करते हैं, सुरक्षा की बात करते हैं और लगातार ये साबित करना चाहते हैं कि महिलाओं के प्रति जो अपराध होते थे उनको कम होने की लगातार भरपूर कोशिश की जा रही है, ऐसे में सवाल बार बार आता है कि जब आप रात में महिला सुरक्षित हैं, ऐसी बातें बिना लाग लपेट के, बिना हिचक के या बिना खांसी दिए ही कह जाते हैं एक ही शब्दावली में, एक सेंटेंस में, तो क्यों नहीं ये तस्वीरें आपको नजर आती हैं जो लगातार हर दूसरे तीसरे महीने सामने आ जाती हैं। ये तस्वीरें वायरल हो जाती है। उस महिला का क्या जिसके साथ ये मानसिक दुष्कर्म किया गया होगा, उस महिला का क्या कि जिसके सामने उसके सामने और सब कुछ हो रहा होगा, उस पुरुष का क्या कि जिसके सामने वो जिससे प्रेम करता है, जिस नियत से भी वो यहां पर आया था, उसके साथ इस तरीके का अभद्र व्यवहार किया जा रहा हो। वो महिला क्या जीवन भर इन तस्वीरों को भूल पाएगी? आपके लिए महज ये वायरल एक वीडियो हो सकती है जो बिहार से आई होगी। आप गूगल पर जाकर या यूट्यूब पर जाकर इसको सर्च कर सकते हैं, आप इंटरनेट पर जाकर तहखानों में भी इन वीडियोस को देख सकते हैं। ये छिपा दी गई होंगी या फिर किसी तरीके से इनको समाज में ना लाने की कोशिश की जा सकती है, लेकिन आप ये फिर भी इंटरनेट के जरिए देख सकते हैं। लेकिन ये बार बार सवाल उठता है कि आखिर एक वायरल वीडियो, जिसको आप सिर्फ वायरल वीडियो की नजर से देखते हैं, जो चंपारण से आ रही है, वो एक महिला के लिए किस तरीके की वीडियो है, उस महिला के ऊपर जो गुजर रही है उसको एक वीडियो के शब्दों में आप अपने सामने रख लेते हैं, वीडियो की नजर में आप अपनी आंखों के सामने रखते हैं, उसको देख लेते हैं। लेकिन आपने कभी सोचा कि उस महिला, उस युवती या उस लड़की के साथ जो कुछ हुआ, जो कुछ गुजरा बसरा, क्या वो जीवन भर इस चीज को भूल पाएगी? कुछ मिनट का किया गया कृत्य उन जो हैवान थे, वो जो लोग वहां भेड़िए की शक्ल में मौजूद थे, क्या वो जिंदगी भर के लिए उन्होंने जो जख्म एक महिला को दे दिया है, एक मानसिक जो दुष्कर्म उसके साथ किया है, क्या वो जिंदगी भर भुलाया जा सकता है? इस चीज के भी बड़े सवाल निकल कर आ सकते हैं। सत्ता से सवाल तो बनते ही हैं, लेकिन सत्ता के साथ साथ समाज से भी सवाल बनते हैं, क्योंकि हर चीज का दारोमदार सिर्फ सरकार के ऊपर, प्रशासन के ऊपर, पुलिस के ऊपर नहीं डाला जा सकता। इसलिए समाज से भी ये सवाल पूछे जाने चाहिए कि क्या आपके सर्किल में, क्या आपके जितने भी घर बने हुए हैं, जिस समाज में आप रहते हैं, जिस एरिया में आप रहते हैं, जिस क्षेत्र में आप रहते हैं, जिस तालुका में आप रहते हैं या फिर जिस गली में आप रहते हैं, क्या इस मानसिक प्रवृत्ति के लोग वहां मौजूद हैं? क्या वहां पर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको इंसानी जमात का हिस्सा ना बनने दिया जाए? क्या ऐसे लोग मौजूद हैं जो भेड़िए की शक्ल में यहां पर रह रहे हैं? क्योंकि देर सवेर सभी को ऐसा पता लग ही जाता है। लेकिन अगर आप इसको आसान भाषा में केवल जोक के जरिए इन बातों को उड़ा देते हैं, जो जोक दरअसल महिला विरोधी है, तो कहीं ना कहीं आप उस समाज का निर्माण कर रहे हैं जो समाज महिला विरोधी हो जाता है। ऐसे में आपको यह जानना चाहिए कि जोक के सहारे उड़ाई गई बातें सही नहीं है, क्योंकि अगर आपके घर की महिलाओं के बारे में वो बातें नहीं हो रही हैं, तब तक अगर आप उनको जायज ठहरा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप ये जायज ठहरा रहे हैं कि कल आपके घर की महिलाओं के बारे में भी वो बातें की जा सके। हमको सबसे पहले समाज को बदलने की जरूरत है। समाज बदलेगा तो प्रशासन भी अपना ठीक तरीके से काम कर सकेगा। प्रशासन और सरकार पर हर बार सवाल उठाना मतलब हर बार ऐसी तस्वीरें सामने आती रहेंगी। प्रशासन हर गली मोहल्ले नुक्कड़ हर पर्सन तक नहीं पहुंच सकता, इसलिए प्रशासन अपनी कलाइयां साफ कर लेता है। सरकार के जो दावे हैं, बातें हैं, वो लगातार जारी है। राजनीतिक पार्टियों की बातें हमेशा गुड़ मिठाई की तरह ही आती हैं, कभी भी कड़वी बातें उन्हें पसंद नहीं आती सुनना और ना ही बोलना। तो जो कड़वा कड़वा है उसे थूक देते हैं, जो मीठा मीठा है उसे गप गप कर लेते हैं। लेकिन ये तस्वीरें बिहार से क्यों सामने आती हैं बार बार, इसी पर आज भारत एट नाइन का ये कार्यक्रम है जिस पर हम जानने की कोशिश करेंगे और आपको तस्वीरों के जरिए दिखाने की भी कोशिश करेंगे कि आखिर बिहार में हुआ क्या है। एक पैकेज है छोटा सा जिसके जरिए आप देखेंगे कि बिहार में जो हुआ है वो आखिर क्यों हुआ है। और अगर सुशासन बाबू की सरकार में इतना ज्यादा सुशासन है तो आखिर ये सुशासन की परिभाषा क्या है? क्योंकि राजनीतिक हलचल अगर कम हो सकती है या ज्यादा हो सकती है, उसके अलग मायने हैं, लेकिन समाज में सुशासन का दम भरने वाली सरकार दुशासन को अपने आप से क्यों नहीं जोड़ती? अगर नाम के आगे सुशासन लगा लेने से सरकार सुशासन में हो जाती है तो यह कहां तक सही है और कहां तक गलत है, इस पर भी परिचर्चा होनी चाहिए, इस पर भी चर्चा होनी चाहिए, बहस होनी चाहिए। इस देश में सिर्फ एक ही जगह नहीं है जहां घटना हुई हो, इस देश में सिर्फ एक ही मुद्दा नहीं है जिस पर चर्चा हुई हो। इस देश की हर गली, नुक्कड़, चौराहों और हर समाज में घटनाएं हो रही हैं, चर्चा होनी चाहिए। लेकिन क्या मीडिया आपको हर चीज दिखा रहा है? क्या मीडिया आपको नहीं लगता कि एक ही घटना पर जाकर रोक देता है? मीडिया नहीं चाहता कि आप दूसरी घटना तक जाएं। क्या आपको नहीं लगता कि मीडिया पॉलिटिकल पार्टीज की तरह काम करने लगा है? क्या आपको नहीं लगता कि मीडिया पॉलिटिकल पार्टीज की तरह ही अपना एजेंडा आपके सामने परोसने लगा है?
मीडिया छत्तीसगढ़ क्यों नहीं पहुंच पा रहा? मीडिया छपरा क्यों नहीं पहुंच पा रहा? मीडिया चंपारण क्यों नहीं पहुंच पा रहा? मीडिया तमिलनाडु क्यों नहीं पहुंचता? मीडिया कर्नाटका क्यों नहीं पहुंचता? मीडिया केरल क्यों नहीं पहुंचता? मेरठ जो मीडिया है वो सिर्फ उन्हीं राज्यों तक क्यों सीमित है जहां पर चुनाव होने हैं? मीडिया अभी फिलहाल की बात करूं तो लखीमपुर की घटना को लेकर लगातार चौतरफा बातचीत कर रहा है। सारे के सारे रिपोर्टर्स की एक जमात है जो इस वक्त लखीमपुर खीरी में बैठा दी गई है। लखीमपुर खीरी में बैठी जमात रिपोर्टर्स की क्या आपको यह बता सकती है कि चंपारण में जो एक महिला के साथ हुआ है उस पर आखिर प्रशासन क्या कह रहा है, उस पर आखिर किस तरीके की कार्रवाई हुई है, क्या कार्रवाई जो हुई है वो ठीक है, अगर ठीक है तो कितनी सीमित सभा तक ठीक है, अगर वो सीमित दायरे तक ठीक नहीं है तो उस पर आखिर मीडिया ने क्या कुछ किया है, मीडिया ने किस तरीके से प्रशासन को झुकाने का काम वहां पर करने की कोशिश भी की है, क्योंकि कहीं ना कहीं जिम्मेदारी तो मीडिया की भी है। अगर कुछ जिम्मेदारियों का सामना मीडिया नहीं कर सकती तो मीडिया को अपने नाम के आगे जो परिभाषित करते हैं उसको हटा देना चाहिए। पत्रकार की परिभाषा कुछ और होती है। अगर मीडिया सिर्फ लखीमपुर खीरी की घटना को तोड़ तोड़ के और बड़ा चढ़ाकर अगर दिखाने की लगातार कोशिश कर रही है तो मीडिया को अपने नाम के आगे लगा देना चाहिए कि एक पॉलिटिकल पार्टी का विस्तृत रूप है। मीडिया किसी की भी हो सकती है, बी जे पी की भी हो सकती है, कांग्रेस की भी हो सकती है, समाजवादी पार्टी की भी हो सकती है, एजेंडा सबका होता है। इसलिए मीडिया वालों को चाहिए कि अपने नाम के आगे से पत्रकार हटाकर पॉलिटिकल पार्टी की विस्तृत शाखा या विस्तारित शाखा जैसे शब्दों को अपने साथ जोड़ देना चाहिए, क्योंकि अगर लखीमपुर की घटना आपके मन में हलचल पैदा करती है तो चंपारण की घटना या छपरा की घटना आपके दिल को क्यों नहीं दहलाती? इस चीजों पर सवाल जवाब होने चाहिए। सवाल जवाब करने के लिए खबर तो आप तक पहुंचनी चाहिए। अगर वो खबर के भेष में आपके पास तक नहीं पहुंचती तो आप समझ जाइए कि पत्रकार सो चुका है और जनता मर चुकी है। नेता तो अपने आप को जगाते ही रहते हैं, लेकिन उनका ईमान कब को जागेगा ये जानना, समझना, सोचना बहुत जरूरी है। घटना क्या कुछ है, एक पैकेज बनाया गया है हमारी टीम के द्वारा, उस पैकेज को आप देख सकते हैं।
बिहार की सियासी हलचल कुछ भी कहती हो, लेकिन बिहार में सब कुछ ठीक नहीं है। ये बताने के लिए काफी है छपरा से आ रही ये तस्वीर। छपरा से आ रही ये तस्वीर बताती है कि बिहार में सुशासन बाबू कुछ भी बोलते हो, बिहार में सुशासन की सरकार होने का दावा किया जाता हो, लेकिन जंगल राज के आरोप सहने वाली लालू सरकार के जैसी तस्वीरें यहां भी कई देखने को मिलती हैं। आपको बता दें कि ये तस्वीरें छपरा से हैं। छपरा में ये कुछ भी जो हो रहा है ये बताता है कि बेटियां कितनी सुरक्षित हैं। बेटियों की सुरक्षा को लेकर दम भरने वाली ये सरकार किस तरीके से नाकामी के दंश झेल रही है, किस तरीके से एक महिला को कुछ युवक पकड़ लेते हैं, जिसके बाद महिला उनसे अपने आप को छोड़ देने की गुहार लगाती है और बदतमीजी की सारी सीमाओं को पार कर रहे ये युवा नजरों से ही उसका दुष्कर्म कर देते हैं। लेकिन क्या ये सवाल नहीं बनता कि आखिर उन युवाओं में बिल्कुल जो बेखौफी का साया है, बेखौफी का जो आलम है, वो कहां से आया है? ये युवा एक पल के लिए भी ये क्यों नहीं सोचते कि कानून का राज है और कानून के राज में ये जो कृत्य है ये सबसे जघन्य अपराध है। तो जघन्य अपराध की भी सीमाओं को तोड़ते ये युवा ये कुछ क्यों नहीं समझ पाते कि भेड़ियों के संसार में इस तरीके की हस्ती तो जायज है, लेकिन इंसानी दुनिया में ये सब कुछ जायज नहीं। तो क्या ये भेड़ियों का राज है? ये क्या जितने भी लोग नजर आ रहे हैं तस्वीरों में, ये क्या सभी भेड़िए हो चुके हैं? क्योंकि इनको जानवर कहना अब ठीक नहीं होगा, इनको भेड़िया कहा जाए वही ठीक होगा, क्योंकि चीरहरण की ये तस्वीरें छपरा से आई हैं। और छपरा से आती इन तस्वीरों को देखते हुए बस यही कहा जा सकता है कि चीरहरण हो रहा है तो ऐसे समय में श्री कृष्ण कहाँ हैं। लेकिन कलयुग है तो तस्वीरें भी आती हैं, लेकिन ये तस्वीरें आने का जो सिलसिला है वो कब थमेगा और कैसे थमेगा? क्यों इन लोगों के अंदर इतना बेखौफी का आलम है कि ये लोग बेखौफ होकर कैसे एक महिला के साथ सारी सीमाएं पार कर रहे हैं, कैसे एक महिला को सरेराह पकड़ लेते हैं और उसके साथ छेड़खानी की हर सीमा को लांघ जाते हैं। अभी तक पूरे मामले में चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन क्या गिरफ्तारी के बाद भी इस तरीके की जो तस्वीरें हैं वो आना बंद हुई हैं? तो इसका जवाब है नहीं। और ऐसा पहली बार नहीं है कि बिहार में इस तरीके की तस्वीरें सामने आई हों जहां पर युवती को पकड़कर उसके साथ छेड़खानी की गई हो, लेकिन ये तस्वीरें लगातार आती रहीं और जंगल राज का आरोप सरकारों पर लगता रहा। लेकिन सुशासन बाबू की सरकार में लगातार दम भरा गया कि उनकी सरकार में बेटियां सुरक्षित हैं, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का लगातार नारा दिया गया। लेकिन क्या ऐसी तस्वीरें जो सामने आती हैं, क्या इनके जरिए अब इस दम्भ को ये सरकार कायम रख पाएगी? क्या इस सरकार को नहीं लगता कि जब तक बेटियां सुरक्षित नहीं होंगी तब तक सरकार के आगे सुशासन लगाना क्या जायज है? क्या ये तस्वीरें जहां से आई हैं वहां कानून मर चुका है? क्या वहां बेटियों के साथ इस तरीके की हरकत करने वालों के अंदर से डर खत्म हो चुका है? ये तस्वीरें ये बताती हैं कि अभी भी इंसानी दुनिया में भेड़ियों का साया कायम है। लेकिन क्या वो चीख पुकार रही महिला, क्या वो किस चीज की दोषी है? ये भी सवाल है कि उस महिला के साथ इस तरह से बदतमीजी की हर सीमा पार करते ये लोग क्यों उसके साथ जाती कर रहे हैं? क्या उस महिला का कसूर क्या है? क्या उस महिला का सिर्फ इतना कसूर है कि वो महिला है? अगर यही कसूर है तो फिर ये बात क्यों ना बार बार की जाए कि महिलाओं के लिए कानून और कड़े करने की जरूरत है। महिला सुरक्षा में कई अभी ढीले कानून हैं जिनके चलते ये लोग इस तरीके की हरकत करने में बाज नहीं आते। क्या तस्वीरें ये नहीं कहती कि इस तरह की नीयत पाले ये लोग एक दुष्कर्म की घटना देने से भी पीछे नहीं हट सकते?
ये जरूरी नहीं कि शारीरिक दुष्कर्म की ही बात की जाए, ये लोग कहीं ना कहीं मानसिक दुष्कर्म में लिप्त हैं और इनको उसी सजा से क्यों ना नवाजा जाए जो सजा एक दुष्कर्म के आरोपी को दी जाती है, दुष्कर्म के दोषी को दी जाती है। लेकिन अभी तक क्या कुछ हुआ है तो उसके जवाब में निकलकर सामने आया है कि प्रशासन द्वारा चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो क्या चार लोगों की गिरफ्तारी के साथ ही उस महिला ने जो कुछ झेला है, उस महिला ने जो मानसिक उत्पीड़न झेला है, क्या वो समाप्त हो जाएगा? क्या चार लोगों की गिरफ्तारी उसको न्याय दिला पाएगी? क्या चार लोगों की गिरफ्तारी से उसके मानसिक जो उसने सब कुछ झेला, क्या उसको सुकून मिल पाएगा? क्या उस महिला के साथ जो कुछ घटा उन मिनटों में, क्या वो जीवन भर ये चीजें भूल पाएगी? लेकिन इस चीज को जड़ से मिटाना जरूरी है या फिर गिरफ्तारी दिखाना जरूरी है? ऐसा क्या कुछ है कि कानून के डर से ये लोग अभी भी रुकने का नाम नहीं लेते? क्या कानून में कोई ढील है? क्या कानून उतने ज्यादा कड़े नहीं कि ये लोग अपनी हरकतों से बाज आ सकें? इससे पहले भी कई दफा बिहार के कोने कोने से इस तरीके की तस्वीरें देखी गई हैं, जहां महिलाओं को सिर्फ एक कठपुतली समझा गया, जहां महिलाओं के साथ बदतमीजियां की गई, जहां महिलाओं के साथ जातियां की गई, जहां महिलाओं के साथ छेड़खानी की गई। लेकिन ये तस्वीरें बताती हैं कि महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों में अभी भी लगाम नहीं लग सकी है। ये तस्वीरें बताती हैं कि महिलाओं के खिलाफ अपराध अभी भी काबू में नहीं किए जा सकते हैं। क्या इनके लिए कोई आएगा, कोई ऐसा मसीहा आएगा, कोई ऐसी सरकार आएगी जो खुलकर कह सकेगी सच्चे दावों के साथ कि महिला विरोधी जो चीजें हैं, जो ताकतें हैं, उनको समाप्त किया जा सकता है या किया जाएगा। लेकिन अभी फिलहाल तो हम यही कह सकते हैं कि सुशासन बाबू के राज में भी दुशासन जिंदा है, सुशासन बाबू के राज में भी जंगल राज कायम है, क्योंकि ज्यादा तस्वीरों की आवश्यकता नहीं है, यही तस्वीरें बताने के लिए काफी हैं कि राज्य में अभी भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। बाकी तमाम बातों पर बात की जाएगी, लेकिन फिलहाल बिहार पर यह बात करना जरूरी है कि आखिर कब तक महिला विरोधी ये हरकतें होती रहेंगी, कि आखिर कब तक महिला के विरोध में ये तस्वीरें आती रहेंगी, महिला के खिलाफ होने वाले अपराधों की ये तस्वीरें हमारे सामने खबरें बनती रहेंगी। इन खबरों को दिखाने से बचना एक जरिया नहीं, बल्कि इन खबरों को दिखाकर समाज में बदलाव लाना बेहद जरूरी है। और इन खबरों के सहारे एक ठोस कानून बनाने की भी जरूरत है कि ये खबरें महज खबरें ना रह जाएं, ये खबरें दम ना तोड़ दें, बल्कि ये खबरें एक अच्छा समाज बनाने में काम कर जाएं। Bureau report, news world India.
जरा सोचिए ये सब कुछ आपके सामने क्यों है। जरा सोचिए, क्या वो महिला जिसके साथ ये सब कुछ हुआ है, क्या वो जीवन भर के लिए इन चीजों को भूल पाएगी? जरा सोचिए कि जिस महिला के साथ कुछ मिनट के लिए इन भेड़ियों ने जो कुछ किया है, क्या वो जीवन भर इस बात को भुला सकेगी? जिस तरीके का मानसिक दुष्कर्म इन लोगों द्वारा किया गया है, क्या वो महिला इस चीज से कभी निकल पाएगी? ये महिलाओं को अपना निवाला समझने वाले लोग क्या कभी अपने घर की बहन बेटियों के बारे में ऐसी किसी भी चीज को सोच सकते? ये कौन सा अनपढ़ों का समाज है? ये कौन सी अनपढ़ों की जमात है जहां पर यह सब कुछ हो रहा है? बिहार के छपरा की ये तस्वीरें थी जहां पर चार लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन वो कौन लोग हैं जो ये सब कुछ करते हैं? क्योंकि इस घटना में वीडियो बनाया गया था। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि सत्तर प्रतिशत घटनाओं में वीडियो नहीं बनाए जाते और ऐसी घटनाएं आम हो गई हैं। ये क्यों हो गई हैं? मोलेस्टेशन को लेकर कानून है, कठोर कानून है, उसके बावजूद ये घटनाएं क्यों हो रही हैं? दर्शकों से पूछ रहा हूं। और एक और चीज बताता हूं कि फोन लाइंस आज फिर खोल दी गई हैं, फोन लाइंस खुली हैं, कोई भी दर्शक जुड़ना चाहे तो वो जुड़ सकता है हमारे साथ। फोन लाइंस लगातार खुली हुई हैं जी, लेकिन ये लगातार ये घटनाएं क्यों हो रही हैं, ये सवाल है, बड़ा सवाल है। क्योंकि अगर इस तरीके की घटनाएं हो रही हैं तो क्या राजनीतिक पार्टियां जो काम करती हैं, जो सरकारें काम करती हैं, क्या वो सब कुछ ठीक है? अगर ठीक है तो कितना ठीक है? या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं तो ये क्यों नहीं कहते कि भेड़ियों को भी पकड़ना जरूरी है? समाज से ये बात क्यों नहीं कही जाती? हमारे साथ एक दर्शक जुड़े हैं, इनका नाम ठीक है सत्येंद्र इनका नाम है, ठीक है शैलेंद्र नाम है, माफ कीजिएगा। शैलेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है भारत एट नाइन में।
हेलो सर, नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार। शैलेंद्र जी, आप कहां से बात कर रहे हैं?
सर मैं आरा से बोल रहा हूँ।
जी कहां से?
आरा आरा।
अच्छा, आरा से बात कर रहे हैं जी शैलेंद्र जी। तो शैलेंद्र जी, कार्यक्रम देख रहे थे इसलिए फोन किया आपने?
सर जो आप ये ये सर मुहिम आप उठाते हो, ये सर मुहिम मुझे बहुत अच्छी लगती है।
जी
इस तरह की जो मुहिम आप उठाते हैं, एक सर बिहार के अंदर तो सरकार सर बी जे पी की सरकार है, ये आए दिन वादे करती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के, और किस तरह से महिला के सामने ऐसा कुछ देखने को मिलता है, ये बहुत ही हमारे लिए गर्व गर्व
जी जी शैलेंद्र जी, ये देखिए, ठीक है, सरकार की बात हो गई, प्रशासन की बात हो गई, शैलेंद्र आपको नहीं लगता कि समाज को भी बदलने की जरूरत है?
सर बिल्कुल।
जी बिल्कुल। देखिए, ऐसे लोग जो हैं, जो ऐसी मानसिकता के लोग हैं, वो हमारे बीच ही तो घूम रहे हैं, जो इन सब चीजों को अंजाम देते हैं। तो इन लोगों को पहचानना भी जरूरी है। कैसे पहचान सकते हैं शैलेंद्र इनको? आपके पास कोई सुझाव हो?
सर हमारे पास अपने पास पुलिस पुलिस होती है जो इस चीज़ के बारे में पता कर सके।
जी।
मगर सर जो क्राइम जो हत्या का क्राइम बढ़ता जा रहा है बिहार के अंदर, आए दिन जो छेड़खानी की जाती है महिलाओं के साथ में, तो सर एक बहुत ही दुर्भाग्य है बीजेपी सरकार के अंदर ऐसी ऐसी घटनाएं सामने आ, आती हैं।
हम्म हम्म जी ठीक है शैलेंद्र, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसलिए मैं एक बात कहना चाहूंगा, इससे सारे दर्शकों तक एक मैसेज पहुंच सके। शैलेंद्र, हम लोगों को क्या करना है, एक ऐसे समाज का अब स्थापना खुद करनी है, प्रशासन के हाथों या सरकार के हाथों नहीं करवाना, उसको खुद समाज को अपने आप से एक्सेप्ट करना होगा कि हम लोगों को एक ऐसा समाज बनाना होगा जो महिला विरोधी ना हो। ठीक है, वो कैसे बनेगा? जहां पर भी कोई भी बात महिला विरोधी या फिर आपको लगती है कि महिलाओं को लेकर किसी भी टीका टिप्पणी या फिर जो कि गैर जरूरी टीका टिप्पणी है जिसको हम अपनी घर की महिलाओं के लिए लेकर नहीं सुन सकते, तो ऐसी टीका टिप्पणियों से बचने की जरूरत है और ऐसी मानसिकता, ऐसी प्रवृत्ति के लोगों को चिन्हित करने की जरूरत है और समाज को भी चिन्हित कराने की जरूरत है, तभी शायद एक बेहतर समाज बनाया जा सके। क्यों शैलेंद्र?
जी सर जी बिल्कुल सर। सर आपको सर सर कहना बिल्कुल ठीक है सर।
ठीक है शैलेंद्र, आरा से आप बात कर रहे थे हमसे।
जी सर।
ठीक है, आरा में सब बढ़िया है शैलेंद्र?
सर बढ़िया सर।
आप शायद इससे पहले भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं।
हाँ सर, सर आपको था मैंने।
ठीक है, आरा में भारत एट नाइन को कैसे देखा जा रहा है?
सर अच्छी तरह से देखा जा रहा है। सर यहाँ पे सर काफ़ी लोग बच्चे यहाँ पे हैं और भी अच्छी मुहिम चलाते हैं, चाहे चाहे बेटी के साथ हो, चाहे किसी महिला हो, या किसी आदमी के साथ हो, कोई भी सर हो।
जी ठीक है। हम्म शैलेंद्र, मैं लगातार अपने दर्शकों से एक बात कहता हूं कि अगर आपके पास भी कोई मुद्दा है, आपके पास भी कोई खबर हो, तो शैलेंद्र बेझिझक आप मेरे से जुड़ सकते हैं, मेरे से बातचीत कर सकते हैं।
सर पूरे अच्छे लेकर
मैं आप ही के बीच का हूं, आप ही का भाई हूं। आवाज मिल रही है शैलेंद्र मेरी?
जी सर जी सर मिल रही है।
मैं शैलेंद्र ये कह रहा था कि आप मुझसे जुड़ते हैं, बातचीत करते हैं, मैं आपका भाई हूं। तो शैलेंद्र, कभी भी कोई भी बातचीत हो, कोई भी घटना हो, कोई भी मुद्दा हो, उसको लेकर आप डायरेक्ट मेरी टीम से आप संपर्क कर सकते हैं और मुझसे बातचीत कर सकते हैं।
जी सर मैं सर काफ़ी देर यहाँ पे वेट कर रहा था आपका। मैं सर आप फ़ोन हो जब मैं कॉल करूँगा तो काफ़ी टाइम से कॉल लगा रहा था, फोन वेटिंग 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 में डाल रहा था।
ठीक है, ठीक है शैलेंद्र, ठीक है ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शैलेंद्र आपका हमसे जुड़ने के लिए।
ठीक है, धन्यवाद सर।
तो शैलेंद्र थे हमारे साथ जुड़े हुए थे दर्शक आरा से। फोन लाइंस लगातार खुली हुई है, कोई भी अगर और बात करना चाहे, कॉल करना चाहे तो हमारे साथ जुड़ सकता है। लेकिन मुद्दा काफी गर्म है। मुद्दा इसलिए गर्म है क्योंकि ये बहुत गंभीर मसला है, ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है जिस पर बातचीत करने की जरूरत है। जिस पर बातचीत करने की जरूरत इसलिए है क्योंकि आधी आबादी देश की अगर वो इस तरीके के खतरों से जूझ रही है कि जहां अकेले में दिन के उजाले में एक चलती फिरती सड़क के बीच कुछ लोग आकर घेर कर इस तरीके से उसके साथ हरकत कर सकते हैं, तो आप खुद सोच सकते हैं कि जो दिन के उजालों में सुरक्षा की बात नहीं कर पाते, वो रात में सुरक्षा देने की जब बातें करते हैं तो उनकी बातें कितनी बेमानी लगती होंगी। आप खुद सोच सकते हैं कि जो दिन के उजाले में ये हरकत, ये घटनाओं को अंजाम दे सकते हैं, वो रात में किस तरीके की घटनाओं को अंजाम देने के लिए पोटेंशियल रखते हैं। They are potential rapists. They have molested her in daylight, they can have raped her in dim light. They are potential rapists and they should be hanged. क्योंकि उन्होंने उस महिला की जिंदगी खराब करी है, उस महिला के साथ मानसिक उसका उत्पीड़न किया है, उसका शोषण किया है, वो जिंदगी भर इस चीज को नहीं भूल पाएगी। और हम लोग इसको महज एक घटना मानकर, एक खबर बनाकर एक दिन के लिए चला दें, दो दिन के लिए चला दें, वो बेमानी बात है। समाज को बदलने के लिए अभी से जागरूक होना पड़ेगा, समाज को जागरूक होने की जरूरत है। कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए मुद्दे के साथ और उस पर खूब बात होगी। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि यहां पर वही बात होती है जो आप तय करते हैं, यहां पर हमारी बनाई हुई बातें नहीं होती। यहां पर वही मुद्दे, वही चर्चा और उन्हीं घटनाओं को लेकर परिचर्चा की जाती है जिन पर आप बात करते हैं। मेरा एक बार फिर अभिवादन स्वीकार करिए। कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी। शुक्रिया।